हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल में। Government of Jammu and Kashmir की तरफ से एक नया ऑर्डर जो आउट किया गया है, सर्कुलर नोटिफिकेशन, इसके बारे में आपको बताएंगे जो आपको GRIVENCE कैसे देना है, आप इसके अगेंस्ट कैसे जो है वो अपने जो लड़ाई है वो लड़ सकते हो। तो ये नोटिफिकेशन अगर हम बात करें तो इसमें जो कुछ एलिजिबिलिटी में चेंजेस की गई हैं, जैसे अगर हम बात करें तो लेक्चरर की जो पोस्टें हैं, जो रिक्रूटमेंट्स आने हैं, उसमें उन्होंने जो बीएड है वो कंपलसरी कर दी है। इसमें जो बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिन्होंने already PhD, NET SET, JRF करके बैठे हुए हैं, उन स्टूडेंट्स के साथ जो है वो Injustice किया जा रहा है, क्योंकि अगर वो स्टूडेंट्स असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल हो सकते हैं, then वो स्टूडेंट्स 10+2 लेक्चरर के पोस्ट के लिए एलिजिबल क्यों नहीं हो सकते? क्योंकि जो गवर्नमेंट ने यहाँ पे नोटिफिकेशन निकाला है, जो ऑर्डर निकाला है, ये टोटली जो है वो अगेंस्ट है उन स्टूडेंट्स के जिन स्टूडेंट्स की अभी तक बीएड जो है वो कंप्लीट नहीं की गई और उन स्टूडेंट्स ने अभी नेट जेआरएफ और पीएचडी की डिग्री की हुई है, तो उनकी जो डिग्री करने का जो है वो कोई बेनिफिट नहीं रहेगा, क्योंकि उनको इसका कुछ भी बेनिफिट नहीं मिलने वाला अकॉर्डिंग टू दिस नोटिफिकेशन। अगर जेकेपीएससी उनको एलिजिबल कर देती है असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, देन वो स्टूडेंट जो है वो लेक्चरर की पोस्ट के लिए एलिजिबल क्यों नहीं है? ये जो टोटली Injustice किया जा रहा है उन स्टूडेंट्स के साथ जिन्होंने जो है वो हायर एजुकेशन जो हासिल की हुई है, ठीक है, जिन्होंने पीएचडी की डिग्री ली हुई है, नेट जेआरएफ किया हुआ है, तो वो स्टूडेंट्स जो है वो उनके साथ टोटली Injustice किया जा रहा है। आपको इसके खिलाफ जो है वो लड़ना चाहिए, अपनी आवाज़ उठानी चाहिए, ठीक है। आप जो है वो डायरेक्ट ऑफिस में भी जा सकते हो इस नोटिफिकेशन को लेके, ओके, जो टोटली जो है वो अगेंस्ट है आपके जो जिन भी स्टूडेंट्स ने नेट जेआरएफ, पीएचडी वगैरह की हुई है। आपको एक लिंक मिलेगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा अपने telegram channel पे JK Govt Job Updates में, वहाँ पे आपको लिंक मिलेगा, वहाँ पे आपको डायरेक्ट जो है वो GRIEVANCE भी डाल सकते हो, ठीक है। और एक आपको पोस्ट दूंगा पूरा, उसको कॉपी करके भी आप डाल सकते हो, ठीक। आपको डायरेक्ट जो है वो ऑफिस में जाके भी बात कर सकते हो। जो उन्होंने लिखा हुआ है कि इस नोटिफिकेशन के विद इन 15 डेज़ के अगर आपको कोई ऑब्जेक्शन है तो आप अपना ऑब्जेक्शन जो है वो राइज कर सकते हो। अगर हम बात करें, जब कोई भी रूल्स इम्प्लीमेंट होता है तो उससे एक दो साल पहले इन्फॉर्म किया जाता है कि ये रूल्स जो है वो अप्लीकेबल होने वाला है विद इन जो है वो 2 इयर्स या फिर विद इन 3 इयर्स। जैसे आपको पता ही है कि जैसे पहले उन्होंने यूजीसी की तरफ से एक नोटिफिकेशन निकाला गया था असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए कि जो पीएचडी है आप कंपलसरी नहीं रहेगी असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। उन्होंने जो एलिजिबिलिटी बताई थी वो नॉर्मल उन्होंने बताई थी। NET/SET अगर किसी स्टूडेंट्स ने किया हुआ है, नेट जेआरएफ, तो वो स्टूडेंट्स जो है वो एलिजिबल है असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। वो रूल्स उन्होंने निकाला था 2020 में, उसके बाद उसको इम्प्लीमेंट किया गया है 2023 में जाके। तीन साल का जो बीच में गैप रहा, ठीक है, कोई भी रूल्स अप्लाई करने से पहले जो है वो पहले इन्फॉर्म किया जाता है कि इस रूल्स में, इस रिक्रूटमेंट्स में जो है वो एलिजिबिलिटी में ये चेंजेस की गई हैं, ताकि जो स्टूडेंट्स जिन्होंने जो जिनके पास डिग्रीज नहीं है वो स्टूडेंट्स जो है वो जो है वो तब तक जो है वो डिग्रीज वगैरह कर लें और उसके बाद उस रूल्स को इम्प्लीमेंट किया जाता है। अगर सडनली जैसे ही रिक्रूटमेंट्स कोई भी मतलब एडवर्टाइजमेंट अभी होने वाले हैं तो उसमें जो है वो सडनली चेंजेस कर दिए गए हैं एलिजिबिलिटी में, तो काफ़ी स्टूडेंट्स का यहाँ पे लॉस होगा, ठीक है। जो स्टूडेंट्स काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे इन पोस्टर्स का, ठीक है, इन वैकेंसीज का, तो उन स्टूडेंट्स के साथ तो यहाँ पे जो है वो टोटली Injustice किया गया, क्योंकि वो स्टूडेंट्स किसी काम के रहेंगे नहीं। अगर वो स्टूडेंट्स इन पोस्टर्स के लिए ऑलरेडी अपनी प्रिपरेशन कर रहे थे, जिन्होंने ऑलरेडी जो है वो पीजी की हुई है, ठीक है, और NET/SET और जेआरएफ किया हुआ है, तो वो स्टूडेंट्स फिर जो है वो क्या करेंगे आगे, ठीक है। अभी जैसे आपको पता है कि जो असिस्टेंट प्रोफेसर की जो रिक्रूटमेंट्स हुई है उसमें उन्होंने जो है वो नेट जेआरएफ वालों को एलिजिबल कर दिया था, ठीक है। जो पहली नोटिफिकेशन ऑलरेडी तीन साल पहले आ चुका था कि इसमें जो है वो चेंजेस की जाएंगी असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, उन्होंने जो है वो नेट जेआरएफ वालों को एलिजिबल कर दिया था। तो अब यहाँ पे लेक्चरर की पोस्ट के लिए उन्होंने जो बीएड कंपलसरी कर दी गई है, ये टोटली Injustice किया गया स्टूडेंट्स के साथ। जिन स्टूडेंट्स ने बीएड तो की है, लेकिन अगर उन उन स्टूडेंट्स को तो उन लिए ये अच्छा है, लेकिन जिन स्टूडेंट्स ने अभी बीएड नहीं की है, उनने अभी पीएचडी की है, तो उन स्टूडेंट्स को बीएड जो है वो बीएड करना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि पीएचडी और बीएड जो है वो, ठीक है, टू डिफरेंट डिग्रीज हैं। एक रिसर्च स्कॉलर जो है वो लेक्चर की पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है, तो वो किसकी पोस्ट के लिए एलिजिबल होगा फिर? ये टोटली Injustice है। मैं आपको जो है वो वेबसाइट पे लेकर चलता हूँ जहाँ पे आपको GRIEVANCE डालना है। आप टोटली इसके अगेंस्ट जो आवाज़ आपने उठाओ, ठीक है। ये जो नोटिफिकेशन है जो है ये विड्रॉन होना चाहिए, ठीक, और इसमें जो है वो एलिजिबिलिटी में फौरी तौर पे जो है वो चेंजेस आने चाहिए, ठीक है। तो चलते हैं GRIEVANCE की तरफ, जहाँ पे आपको अपना GRIEVANCE डालना है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिलेगा, telegram channel पे भी मिलेगा। telegram channel का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जहाँ पे आप चाहो पूरा इसको GRIEVANCE को कॉपी करके वहाँ पे आप डाल भी सकते हो। आपको लिंक भी दूंगा वहाँ पे आप चाहो, और आप ट्वीट भी कर सकते हो यहाँ पे टैग करके जो डिफरेंट यहाँ पे जेकेपीएससी को या फिर हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट्स को, ठीक है, और भी जितने मिनिस्टर हैं उनको आप टैग भी कर सकते हो, ठीक। तो मैं चलता हूँ जो वेबसाइट पे जहाँ पे आप ग्रेवेंस अपना डाल सकते हो। इस यहाँ पे आपको एक जो लिंक मिलेगा उस पर आपको क्लिक करके डायरेक्ट जब उस पर क्लिक करोगे तो ये वाली विंडो ओपन हो जाएगी Jammu and Kashmir government grievance cells की। यहाँ पे आप जो देख सकते हो पोस्ट ग्रेवियंस का यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, ट्रैक ग्रेवियंस का देखने को मिलेगा, उसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स का मिलेगा। तो यहाँ पे पोस्ट ग्रेवियंस को आपको क्लिक करके यहाँ पे जो है वो आपको जो अपना मोबाइल नंबर डालना है, सिक्योरिटी कोड डाल के, ओटीपी डाल के यहाँ पे आप चाहो इसको लॉगिन कर लेना। देन आगे आपको जो है फर्दर इसमें जो है वो वहाँ पे अपना नाम डालना है, ईमेल आईडी डालनी है आपको, ठीक है। तो उसके बाद ईमेल आईडी डाल के देन आपको जो है वो डॉक्यूमेंट प्रूफ या फिर वहाँ पे आपको ग्रेवियंस एक जो है वो ऑप्शन वहाँ पे देखने को मिलेगा, उसमें आपको जाके वो ग्रेवियंस भी डाल सकते हो, ठीक है। तो उसको सबमिट करने का ऑप्शन भी यहाँ पे मिलेगा। मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ जो है वो इसको ओटीपी वगैरह डाल के। तो गाइज़ जैसे ही आप अपना यहाँ पे ओटीपी डाल के मोबाइल नंबर वेरीफाई करके नेक्स्ट जो विंडो ओपन हो जाएगी वो इस टाइप की विंडो ओपन हो जाएगी। बेसिक डिटेल्स यहाँ पे आपको अपना सिटीज़न चूज़ करना है, ठीक है। ओके, सिटीज़न यहाँ पे क्लिक करके आपको एप्लीकेंट का नाम यहाँ पे अपना लिखना है, जेंडर अपना सेलेक्ट करना है, ठीक है। आगे मोबाइल नंबर यहाँ पे आपका ऑटोमेटिकली शो होगा, ईमेल आईडी आपको डालनी है, डेट ऑफ बर्थ अपनी डालनी है, एड्रेस आपने यहाँ पे पूरा आपको डालना है, रीजन आप किस रीजन से बिलोंग करते हो वो चीज़ आपको डालना है। ओके, उसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आपको अपना चूज़ कर लेना है। देन आपने पहले कोई यहाँ पे डिपार्टमेंट को जो कोई ग्रेवेंस डाला हुआ था, अगर आपने डाला हुआ तो जो है वो यस करना है, सेम मतलब आपने तो नहीं तो आपको नो करना है। देन ग्रेवेंस की डिटेल्स यहाँ पे आपको फर्दर डालनी है। मैं आपको एक पोस्ट दूंगा, पूरा उसको कॉपी कर लेना, वो भी आप डाल सकते हो और अपने तरीके से भी आप यहाँ पे जो है वो लिख सकते हो, लेकिन मैक्सिमम इसके वन जो है फोर थाउजेंड जो है वो करेक्टर्स यहाँ पे लिमिट रखी गई है, आप फोर थाउजेंड करेक्टर्स में यहाँ पे जो है वो डाल सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे पीडीएफ वगैरह भी अटैच कर सकते हो अपनी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपको कैप्चा करके डिक्लेरेशन पे क्लिक करके यहाँ पे आपको सबमिट कर लेना है। तो आपका ग्रेवेंस जो है वो यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। देन फर्दर आप इसको ट्रैक भी कर सकते हो जब ग्रेवेंस डाल के, ठीक। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, आप वहाँ पे चेक कर लेना, ठीक है। ये थी कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स जो आप तक शेयर करनी थी, जो एलिजिबिलिटी में चेंजेस की गई हैं, ठीक है। आप इसके ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ उठाओ ताकि इस नोटिफिकेशन को जो है वो जो भी सर्कुलर ऑर्डर निकाला गया है इसको विड्रॉन किया जाइए, चाहे वो जल्द से जल्द इसको विड्रॉन किया जाइए। पंद्रह दिन का आपके पास टाइम है, आप इसका जो है वो अगेंस्ट जो है वो कंप्लेन कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you for watching this video.